Now until one month, and forty-one men will be home safe. I just don't know exactly when. And that I know, I'm confident that they'll be home in time for Christmas.
Uttarkashi में इकतालीस मजदूरों को बाहर निकालने की हर कोशिश नाकाम ही साबित हो रही है। एक समय तो ऐसा आया कि मानो सभी के सभी इकतालीस मजदूर बाहर सुरक्षित आ जाएंगे, लेकिन अचानक ऑगर मशीन के टूटने से मजदूरों के जल्द बाहर आने का भी सपना मानो टूट सा गया। बल्कि इकतालीस जिंदगियों के बाहर निकलने पर भी अब सस्पेंस बन गया है। हैरानी की बात तो यह है कि रात हो या दिन, बिना रुके चौबीस घंटे रेस्क्यू टीम के सदस्य इकतालीस मजदूरों को बाहर निकालने में जुटे हुए हैं, लेकिन अचानक रेस्क्यू ऑपरेशन के बीच में आई एक बड़ी रुकावट ने रेस्क्यू टीम की भी टेंशन बढ़ा दी है, क्योंकि सुरंग में ड्रिल करने के लिए भेजी गई ऑगर मशीन नाकाम साबित रही है। वहीं अब वर्टिकल यानी सुरंग के ऊपरी हिस्से पर ड्रिलिंग की तैयारी है। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर इकतालीस मजदूर कब टनल से बाहर आएंगे? तो आपको बता दें, इन मजदूरों को बाहर निकालने में एक महीने का भी वक्त लग सकता है। सुनने में बेशक हैरानी हो रही हो, लेकिन जिस हिसाब से रुकावटें सामने आ रही हैं उन्हें देखने से तो ऐसा ही लग रहा है। बल्कि अंतर्राष्ट्रीय टनल एक्सपर्ट Arnold Dix ने कहा है कि टनल के अंदर फंसे मजदूर सुरक्षित हैं। इसके साथ साथ उन्होंने एक बड़ा बयान भी दिया है, जिसमें डिक्स ने कहा है कि हम Christmas तक सभी इकतालीस मजदूरों को बाहर निकाल कर ले आएंगे। डिक्स के मुताबिक मजदूरों को निकालने में अब एक महीने का समय लगेगा। आइए आपको सुनाते हैं Arnold Dix ने क्या और किस तरह का दावा किया है।
No?
Rescue them?
It means sometime from now until one month, and forty-one men will be home safe. I just don't know exactly when.
So, but uh, uh, you are saying before Christmas, it means uh, you are thinking that it could be uh, one month to rescue them.
No, I'm meaning that we should not rush. I'm meaning that you should just consider the most important thing, and that is that the men come home safe. That's all I'm meaning. And that I know, I'm confident that they'll be home in time for Christmas. And as you know, I'm the only one who's talked like this. In the beginning, I never promised it would be quick. I never promised it would be easy. I never said it would be tomorrow. I never said it would be tonight. Always I said, we will see, but they'll be home for Christmas and they'll be safe.
जहां एक तरफ विदेशी एक्सपर्ट ने अपने ताजा बयान में कहा है कि मजदूर Christmas यानी पच्चीस दिसंबर तक अपने घर पर होंगे। इस बयान से मजदूरों के परिजनों की टेंशन और ज्यादा बढ़ गई है। हैरानी की बात तो यह है कि रेस्क्यू ऑपरेशन की निगरानी करने वाली टीम के जिम्मेदार अधिकारी अब तक रोजाना बयान बदलते रहे। वो अपने बयानों में नई नई डेडलाइन बताते रहे, लेकिन सच तो यही है कि मजदूरों को बाहर निकालने में अब करीब करीब एक महीना लग जाएगा। अब सिर्फ और सिर्फ किसी चमत्कार का ही इंतजार है। कोई चमत्कार ऐसा हो जाए कि सभी मजदूर बाहर सुरक्षित बाहर आ जाए।
वहीं सी एम Pushkar Singh Dhami शनिवार को भी रेस्क्यू ऑपरेशन का जायजा लेने के Silkyara Tunnel पहुंचे थे। इसके साथ साथ सी एम धामी ने कहा कि हमारी प्राथमिकता सिर्फ और सिर्फ इकतालीस मजदूरों को बाहर सुरक्षित निकालने की है। इन सब के बीच आपको ये भी बता दें कि रेस्क्यू टीम ने यह भी मान लिया है कि जी पी आर मैपिंग मशीन विश्वसनीय नहीं है। फिलहाल अब हर कोई प्रार्थना बस इसी बात की कर रहा है कि कैसे भी इकतालीस के इकतालीस मजदूर सुरक्षित बाहर आ जाएं। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।